हेलो दोस्तों, वेलकम बैक। तो आज के आप सबके लिए एक नया वीडियो लेकर और दोस्तों आज की वीडियो में बहुत सारी अपडेट्स देने वाला हूं। तो दोस्तों इसी वजह से आपको वीडियो को पूरा लास्ट तक जो देखना है, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं तो सब्सक्राइब कर लो। और दोस्तों Telegram Channel को अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो जल्दी से ज्वाइन कर लो, बहुत सारी अपडेट्स आपको वहाँ पर मिलते रहती है लगातार। साथ में दोस्तों यहाँ पे आपके साथ जो बहुत सारी चीज़ों के ऊपर बातें भी होती है, तो इसी वजह से आपको Telegram Channel को ज्वाइन कर लेना है, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं जो सबसे बड़ी न्यूज़ आ रही है कि इंग्लैंड के जितने भी प्लेयर्स थे वो अभी सभी वापस जा चुके हैं, यानी कि जॉस बटलर राजस्थान रॉयल्स से वापस जा चुके हैं, KKR के Phil Salt भी अभी वापस जा चुके हैं। कल शायद से वो अपना लास्ट मैच खेलने वाले थे, लेकिन बारिश की वजह से मैच नहीं हुआ, तो बारह मैचेस टोटल से Phil Salt ने खेले, चार सौ सैंतीस अड़तीस रन के करीब सॉल्ट ने बनाए। और मतलब एक जो KKR को चाहिए था जिस तरह का प्लेयर वो प्लेयर मिला है। और जेसन रॉय बाहर गए थे, उन्होंने मतलब कि छोड़ दिया था टीम को, तो उसके बाद KKR ने रिप्लेसमेंट में सॉल्ट को लाया और जो काम किया है सॉल्ट ने उससे आप देख ही रहो कि KKR टीम किस पोजीशन पे है। अभी क्वालिफायर वन खेलने वाली है, मतलब दस सालों के बाद, जहाँ पे KKR के पास अभी दो मौका मिलेगा, दो मैचेस में से एक मैच जीतना है, फाइनल पहुंच जाएगी। तो दोस्तों यहाँ पे Phil Salt का इसमें बहुत बड़ा योगदान था, लेकिन अभी कुछ नहीं कर सकते, इंटरनेशनल ड्यूटीज़ के कारण अभी सॉल्ट जा रहे वापस। तो दोस्तों यहाँ पे यही सवाल बनता है कि अगर सॉल्ट वापस चले जाते तो उनके जगह पे प्लेइंग इलेवन में कौन खेलने वाला है। तो दोस्तों मेरे हिसाब से KKR को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। मैं आपको पूरा एक्सप्लेन करके बताता हूँ, क्योंकि KKR के पास रहमानुल्लाह गुरबाज के रूप में बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, जो कि अगर आप देखोगे जो सॉल्ट का काम था कि पहले बॉल से ही छक्का चौका मारना है, वही काम आप जो देखोगे तो सिमिलर यही जो गुरबाज का भी काम रहता है अपनी टीम के लिए, पिछले साल भी यही काम था, भले वो थोड़ा जल्दी भी आउट हो जाते थे कभी कभी, लेकिन ये तो सॉल्ट के साथ भी हुआ था। लेकिन जो इंटेंट की बात करते हैं वो गुरबाज के अंदर भी देखने को मिलता है, वो पहले बॉल से ही छक्का चौका मारने की कोशिश करते हैं। साथ में दोस्तों जो एक अच्छा स्टार्ट चाहिए वो जो देने की कोशिश करते हैं टीम को। साथ में अगर आप देखो तो रहमानुल्लाह गुरबाज काफ़ी अच्छे विकेट कीपर है, जो कि आपने पिछले साल देखा होगा बहुत ही अच्छी विकेट कीपिंग करी थी उन्होंने। तो दोस्तों इसी वजह से मेरे हिसाब से ज़्यादा प्रॉब्लम तो KKR को होगा नहीं। अभी तीन मैचेस शायद से खेलने उनको, जिसमें से दो मैचेस में से भी अगर अच्छा कर दिया, एक क्वालिफायर वन या फिर फाइनल में भी अच्छा कर दिया, अच्छा स्टार्ट दे दिया, चालीस पचास की पारी खेल दी, तो उनका काम हो गया। बाकी ज़्यादा कुछ तो उनको अभी करना नहीं है, बस तीन मैचेस है। अगला मैच राजस्थान रॉयल्स के अगेंस्ट है, वहां पे उनको जो से मौका मिलेगा क्योंकि Phil Salt वहां पे है नहीं। उसके बाद क्वालिफायर वन में भी वो खेलते हुए नजर आएंगे। तो यहाँ पे ज़्यादा प्रॉब्लम KKR को नहीं है, भले ही सॉल्ट गए, लेकिन उनके मतलब सिमिलर काइंड का प्लेयर आप देखोगे कि मतलब जो पावर प्ले में आके इंटेंट से खेलता है, पहले बॉल से ही मारने की कोशिश करता है और टीम का मोराल काफी हाई रखता है। आपने पिछले साल देखा होगा गुरबाज बहुत ही अच्छे जो मतलब टीम को मोटिवेट करते हैं। तो दोस्तों इस वजह से KKR को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं है। बाकी बात करते हैं तो बाकी सारी टीमों को भी प्रॉब्लम होने वाला है क्योंकि जॉस बटलर नहीं है तो राजस्थान को वहां पे लॉस है। फिर दोस्तों Will Jacks जो आरसीबी के लिए भी नहीं होंगे, रिस टॉपली भी नहीं है वहाँ पे, सीएसके के लिए मोइन अली नहीं है। तो दोस्तों सभी टीमों को देखा जाए तो बराबर नुकसान हुआ है, लेकिन KKR के पास अच्छी बात यह है कि रहमानुल्लाह गुरबाज के रूप में एक बहुत ही अच्छा ऑप्शन है जो कि आईपीएल का एक्सपीरियंस उनके पास है और काफी अच्छा किया उन्होंने अहमदाबाद की पिच पे, तो KKR के लिए काफी जो फायदेमंद हो सकता है। बाकी दोस्तों यहाँ पे बात करा जाए तो KKR टीम कल का मैच आपने देखा होगा कि बारिश की वजह से धुल गया, मतलब कि एक एक पॉइंट दोनों टीमों को मिल गए। लेकिन अच्छी बात यही थी कि भले मैच नहीं हुआ लेकिन KKR को एक पॉइंट मिला, जिसकी वजह से क्वालिफायर वन जो कि इक्कीस मई को खेला जाएगा वहां पे ऑफिशियली KKR ने अपनी जगह कंफर्म कर ली है, मतलब कि इक्कीस मई को KKR मैच खेलेगी वहां पे। अभी जो ओपोनेंट कौन होगा, क्या राजस्थान रॉयल्स वहां पे आएगी, क्या एसआरएच वहां पे आएगी, अभी वो देखने वाली बात होगी। लेकिन क्वालिफायर वन तो KKR टीम खेलने वाली है, दो चांसेस KKR को फाइनल में जाने के मिलने वाले हैं। और दोस्तों दस साल के बाद क्वालिफायर वन खेलने वाली KKR टीम दो हज़ार चौदह में खेली थी। साथ में दोस्तों फाइनल भी चेपॉक में होने वाला है जो कि दो हज़ार बारह में हुआ था, वहां पे भी KKR टीम जीती थी फाइनल। तो दोस्तों यहाँ पे काफी सारी चीजें जो KKR के फेवर में जा रही है। बस यहाँ पे अभी यही है कि KKR को अच्छा खेलना है, जैसे क्रिकेट खेलते हुए आ रही है अभी तक वैसे ही KKR को खेलना है, फाइनल में जाना है, उसके बाद क्या होता है वो देखने वाली बात होने वाली है। बाकी दोस्तों आज के लिए इतना ही था। आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो, पसंद नहीं लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करो तो सब्सक्राइब कर लो। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ।